लेकि जो थेटर का मज़ा है वो ओटी डी में नहीं होता है। जी बिल्कुल आपने सही कहा। खासकर मैं पर्सनली ये बोलूँगा कि तोर बाद जैसी फिल्म का मज़ा है। क्योंकि विजूल एफेक्ट, साउंड जो सब चीजे हैं तो आपको 75mm के ओपर देखने में मज़ा आता है। You can enjoy that feel on a mobile. या on a TV चोटे उसके ओपर। अगर हम इसको positive देखे तो जैसे गरीच सार ने पहले ही बताया था कि जो इसकी audience है, Netflix की, क्योंकि मारी फिल्म Netflix की आ रही है, पुनित पाजी, 192 मिलियन लोगों तक इसकी पहुंच है तो पॉस्टिव अगर हम लेके चले तो बहुत अच्छा है कि हाँ इतने अलग-अलग लेंगिजेज में फिल्म जाएगी लेकिन अभी क्या कर सकते है कि करोना के चलते है अगर हमें यह चीज बिली बट वी है ठीक है जितना मिला उतना बहुत अच्छा है बत यह है जरूर के टेंटर में होती तो परसॉर्ल जिम भाट अच्छा लगता है इस से बेटर कुछ नहीं हो सकता था करन्छान्सेंफान्सतांस सिंग इस तैम फे य। अग्लोबल रीच वेर थर्मिजें एक इकशोनबहेश से जा ज ने इनकी बार ठीक है घरी जी की बार ठीक है ने इनकी में ठीक है लेकिन इनकरंट सरकम्स्टांसिज में जब ठीटर में जाई नहीं कोई रहा तो वट कें यू डू फिन सिरा प्रिस नहीं कई सारे हैं गुह थिंगे सिर्थ यह राधर यह प्लाइफरम ना होते तो मैं बोलता हूं कि राधर इस ताइम पे करोन के टाइम पे, लोगों को यह प्लाटफरम्स नहा होते, तो उनका घरों मेरहना मुशकल होिए मूशकल साहिः ओसरी पाद which is a very good thing I think normal routine के अंतर हम थेट्रे का लिलीज देते हैं शायद वो चीज नहां पाँच पाती है I mean reach, definitely OTT की reach जैसे 192 मिलियन लोगों तक जाती है मारी फिल्म इतने लोगों तक गई तो बहुत ही अच्छी बात है so जैसे पनीत पाजी ने बोला कि it's a blessing जैसे माहौल में ओटी का होना बहुत अच्छा जी बहुत अच्छा जैसे के हम पंजाबी हैं तो सेट के उपर पंजाबी में बात कर लेते थे so वो एक बहुत ही अच्छा एक आपको लगता के पंजाबी पंजाबी मिल गए बाकि उसके बाद कभी मुझे ऐसा नहीं लगा कि एक सुपरस्टार वाला टेंट्रम है या कुछ ऐसा बड़ा सहज माहौल कर देते थे हूँ सेट के उपर सबके साथ तो बाकि जब हमारा पहला सीन था तो जिस तरीके से हम लोग ने वो किया परफॉर्म किया वो बात अच्छा माहौल बना देते थे और रड़ अग्रेट वाकिम वेट संजुचार